सीरियल मंगल लक्षमी में आया लेटिस्ट ट्विस्ट जैसे ही मंगल घर में एंट्री कर रही होती है पीछे से कार्तिक आता है और उसकी आखें बंद कर लेता है मंगल हैरान होकर पूछती है कौन है जब कार्तिक उसकी आखें खोलता है तो वह खुशी खुशी बताता है कि लक्षमी का जन्मदिन आने वाला है और कैसे जन्मदिन की प्लानिंग शुरू हो चुकी है इसी बीच कार्तिक को एक फोन कॉल आता है और वह वहाँ से निकल जाता है कहानी में आगे दिखाया जाता है कि मंगल और बच्चे मिलकर लक्षमी के लिए गिफ्ट तयार कर रहे होते हैं मंगल बच्चों से पढ़ाई करने के लिए कहती है और वे वहाँ से निकलने लगते हैं तभी अचानक अधित वहाँ आता है जिसके बाद मंगल और अधित के बीच लक्षमी को लेकर बहस शुरू हो जाती है अधित गुस्से में मंगल से कहता है यह वही लक्षमी है जिसने मुझे जेल में डलवाया था यह सुनकर मंगल पूरी तरह से शौक हो जाती है और अधित से कहती है कि उसकी यह सोच गलत है क्योंकि यह सब लक्षमी ने नहीं बलकि सौमया ने प्लान किया था सीरियल में आगे एक और ट्विस्ट तब आता है जब अधित और सौमया के बीच लक्षमी को लेकर जबरदस्ट जगड़ा होता है अधित सौमया से पूछता है क्या तुम लक्षमी से मिलने बुर्खा पहन कर गई थी? इस सवाल को लेकर दोनों के बीच बहस बढ़ जाती है अधित गुस्से में कहता है मा सही कह रही थी ऐसे रिष्टे बनाने ही नहीं चाहिए अब देखना यह होगा कि इस ट्विस्ट के बाद कहानी में कौन सा नया मोड आएगा यह बाते दिल्चस्प होगा